नमस्कार न्यूजेट इंडिया के खाश शो में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला गाजा युद अब पूरे मिडल इस्ट का युद बन गया है सीस फायर के बीच में इरान ने इस्रेल को विनाश की धमकी दी है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने साफ साफ कह दिया है कि इस्रेल ने जितने बम गाजा में गिराए एक एक का बम का बदला इरान इस्रेल से लेने वाला है इधर इसरेल ने इरान को धमकी दी है कि अगर इसरेल पर इरान ने हमला किया तो इरान का भी वही हश्र होगा जो गाजा का हुआ है इरान का एलान इसरेल का विनाश शुरूर घाजा में भायंकर नरसंगार का बदला अब इरान लेगा इरान के सुप्रीम लीडर अलिखामनेई ने एलान कर दिया है कि भले ही हमास और इसरेल के बीच सीज़ फायर हो गया हो लेकिन इरान गाजा में गिराए गए एक एक इसरेली बम का खूनी बदलाज जरूर लेगा इरान ने यहां तक धमकी दी है कि वो इसरेल और अमेरिका को किसी भी कीमत पर नहीं बक्षेगा और अब इसरेल पर भीशन हमले शुरू हो चुके गाजा में एक एक बम का बदला लेगा इरान हम आपको आगे बताएंगे कि इरान इसरेल पर किस तरह से घातक हमले शुरू कर रहा है और अभी इरान, हेजबुला, हूथी के लड़ाकों के साथ मिलकर इसरेल पर किस तरह से हमले तेज कर रहा है लेकिन उससे पहले ये जान लीजे कि इसरेली सीना ने सीज फायर के दौरान पिछले 48 घंटे में गाज़ा और वेस्ट बैंक में कितनी भीषण तबाही मचाई है और हमास को कितना बड़ा नुकसान हुआ है इसरेल सुरक्षबलों यानि आईडियफ ने दावा किया है कि पिछले 24 घंटे में हमास के नौसेना बल के कमांडर को उसने मार डाला है कमांडर उमर अबुजला हमास की नौसेना बल में एक सीनियर कमांडर था कमांडर उमर अबू जल्ला को इस्रैली सेना ने हवाई हमले में मारा है अब तर हमास के 70 से ज़्यादा कमांडर मारे जा चुके हैं कमांडर उमर अबू जल्ला से पहले दक्षुनी खान योनुस बटालियन के कमांडर बिलाल अलकीद्रा मारा गया था जबकि उससे पहले कमांडर अयमन नोफेल और मेजर जनरल जियाद मुहिसेन भी मारे जा चुके हैं जबकि हमास कमांडर मुराद अबू मुराद, अली कादिर और मुहम्मद कटमश को भी आईडियाफ मार चुकी है इस्रैल को नहीं बचा पाएगा सीज़ फायर अब सवाल उड़ता है कि आखिर इस्रैल के सामने ऐसी क्या मजबूरी होई कि उसे हमास के साथ चार दिन का सीज़ फायर करना पड़ा इरानी सेना के दावों के मुताबिक गाजा सिटी में इस्रैली सेना को भी बारी नुकसान हुआ है इरान का यहां तक दावा है कि भले इस्रैल अपने सत्तर सैनिकों के मरने का दावा करे लेकिन हकीकत में इस्रैल के दस से बीस गुना सैनिक गाजा सिटी में सीधी जंग में मारे जा चुके हैं इसलिए इरान के सुप्रीम लीडर अलीख खाम नहीं चार दिन के सीजफायर शुरू होने के साथ की ऐलान कर दिया था कि घाजा में गिराए गए एक एक इस्रैली बम का बदला लिया जाएगा इसी को लेकर एरान की राजधानी तहरान में एरान सैनिक और लड़ाकों ने जबर दस्त प्रदर्शन किया है जिसमें इस्रैल को नक्षे से मिताने की गस्मे खाई गई है तहरान में हुए प्रदर्शन की तजवीरों में साफ देखा जा सकता है कि जबर दस्त नारों के बीच इजरेल को मिताने की गस्मे खाई जा रही है दर नजात मरदों फलस्तीन इकड़ाम ताइन कननदे या अनजाम दहत बर नाउमिदी मिलत हा अज दोलत हा व बीताबियान हा दर दिफाद फलस्तीन अफ़दूदे मी शवद इरान का एलान इसरेल का विनाश शुरूदे मीडिया के मुताबिक नेतन्याहु के लाख चेतावनी देने के बावजूद इरान बंकरों में छिपे अपने घातक हत्यारों से इसरेल पर बड़े हमले की तयारी कर चुका है एक अनुमान के मताबक इजरेल पर हमला करने के लिए एरान ने शाहिद सीरीज के आत्मुलादी ड्रोन तयार कर चुका है इसके अलाबा मुहाज़र 10 अराश टूर ड्रोन भी एरान के बेहत गात खतियार है जो इजरेली शहरों को तबाह कर सकते हैं हमास का साथ एरान और हेजबुलाज जबरदस तरीके से दे रहे हैं इसरेल भी जानता है कि इरान के 5.75 लाख सैनिकों से जंग करना जरा भी आसान नहीं है इसरेल के पास सिर्फ 1.73 लाख सैनिक है इसरेल की 4.65 लाख के रेजर्फ फोर्स को जोड कर भी इसरेल इरान के आस पास नहीं टिपता है अब ऐसे हालाख के बीच इसरेल का ये कहना है कि वो पूरे मिडल इस्ट में कहीं भी कभी भी बंबारी कर सकता है ये धाबा वाकई हैरान करने वाला है लगन ये भी सच है कहाँ पडिको साथ फीस्टी तक इसरेल तबा कर चुका है इधर तेड़ महीने से जादा की जंग में लगभग 15,000 से जादा लोग घाजा में मारे जा चुके है लगभग 30,000 लोग अभी भी कभरिस्तान बन चुके उत्तरी घाजा के इमारतों में दफन है लगभग 50 दिन की जंग में इसरेली वायुसेना ने 35,000 से जादा बम उत्तरी घाजा, दक्षनी घाजा और वेस्ट बैंक पर बरसाए हैं इस दोरान फिलिस्तीनी इस्लामित जिहाद आतनफ़ादी संगठन के सैंने मुक्छालय को भी नश्ट कर दिया गया इसके अलाबा आईडियेफ ने हमास के कई बुनियादी धांचे को भी बरबाद कर दिया इधर हमास के टॉप कमांडर इस्माइल हानिया इरान के साथ मिलकर इस्रेल से लंबे युद्ध की जबरदस्त तयारी कर रहे है जरा इन तस्वीरों को देखिए हमास के नेता और टॉप कमांडर इसमाईल हानिया इरान के विदेश मंत्री होसैन अमीर अब्दुल्ला हियान के बीच एक जबर्दस्थ मीटिंग हो चुकी है तावा किया जा रहा है कि कतर के राजधानी दोहा में हुई इस मीटिंग में इरान ने हमास के लीडर्शिप को साफ कर दिया है कि एरान इसरेल के खिलाफ जंग में उतर चुका है अब इरान की बेताशा सेम्नी अताकत हमास की ताकत बन गई है यानि घाज़ा में इसरेल को सिर्फ हमास से नहीं बल्कि एरान की सेना, लवनन के हजबूला लडाकों और हमास के सुरंग जिहादियों से जंगर में पड़ेगी अनि कबर रूए ता अज़र्खीम शलखीम इम तगलीम लवनीं लोर्च खोफ वनाइम दरॉमा वजबला गुररत लवनन ले गाजा में एक एक बम का बदला लेगा एरान लेकिन वहीं दूसरी तरफ इसरेली सेना के होसले साथ में आसमान पर पहुंच गया है जरा देखिए कैसे इसरेल की एरफोर्स के चीफ मेजर जंडल टोमेर बार ने एक टीवी चैनल पर ऐलान किया कि जरूरत पढ़ने पर पूरे मिडल इस्ट में कहीं भी बम गिराए जा सकते हैं इसरेली वायुसेना प्रमुख के ओर से आए इस बयान को खास तोर से इरान और हेजबुल्ला के लिए चेताउनी की तड़ा देखा जा रहा है इसरेली की वायुसेना चीफ ने कहा है कि हम हमास पर चौध आरफ़ा हमले कर रहे हैं उसको जमीन पर और जमीन के नीचे मार रहे हैं हमारे जवानों ने हज़ारों आतनकुआदियों और उनके ठिकानों पर हमला किया है हमने हमास को खत्म करने की कसम खाई है और हम उनको चुन चुन कर खत्म करेंगे हमास के किसी भी ठीकाने और मददगार को नहीं चोड़ा जाएगा इसराइल की वायु सेना पूरे मध़पूरों में जहां भी जरूरत होगी वहां कार्रवाई के लिए पूरी तरह से तैयार है אנחנו חודש כבר במלחמה, פוגעים מאוד מאוד קשה בחמאס פוגעים בהנהגה של חמאס, פוגעים במפקדים, פוגעים במחבלים הורסים לחמאס את התשתיות בעזה ואנחנו גם כל הזמן במוכנות לאזורים אחרים हमास की मौझूदा सेनिक शम्ता को देखें तो उसके पास ज्यादातर एरान के दिये हथियार है इसरैल पर मौझूदा हमले में फजर 3 और फजर 5 रॉकेट का इस्तिमाल किया जा रहा है ये दोनों ही सतर से सतर पर मार करने वाले मिसाइले हैं इन में से फजर 3 43 किलो मीटर तक वार कर सकती है जबकि फजर 5 75 किलो मीटर तक तबाही मचाती है इरान से हमास को छोगी दूरी तक मार करने वाले रॉकेटों का जखीरा भी मिला है इसके अलावा हमास अहत गोलों और विसपोटों का जम कर इस्तिमाल कर रहा है RPG से सबसे ज़्यादा हमले सुरंगों से हमास इसरेली सेना पर कर रहा है विसपोटक विल्ट का भी इस्तिमाल हमास के लड़ा के IDF के खिलाफ जम कर कर रहे है जबकि एंची टैंक मिसाइले हमास का चूँ खथियार इस वक्त थाबित हो रही है कुल मिलाकर इरान गाजा में इसरेल से खूनी बदले लेना शुरू कर चुका है अब देखना होगा इसरेल एक साथ हमास, हेजबुला और इरान को हमले का जवाब कैसे देगा और सीजफायर की बाद इरान इसरेल पर किस तरह के गातर खमले करेगा